हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। फ्रेंड्स, आज साइकोलॉजी के एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात की जाएगी, जो कि है थॉर्नडाइक का अधिगम का सिद्धांत। तो कोई भी एग्जाम हो, CTET, UPTET या कोई भी टीचिंग एग्जाम हो, इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर एग्जाम में पूछा जाता है, ये कंफर्म है। तो आज इसी के ऊपर चर्चा की जाएगी। सामने आपको स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, इससे रिलेटेड यानी इस सिद्धांत से रिलेटेड कई क्वेश्चन आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं, वीडियो के एंड में मैंने डाले हुए हैं, तो उनको किया जाएगा। लेकिन उनको करने से पहले सिद्धांत के बारे में थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं, ताकि आप समझ सको क्या सिद्धांत है, क्या इसके बारे में दिया गया है, ताकि क्वेश्चन आंसर करने में हमें आसानी हो। तो चलिए बात कर लेते हैं अधिगम के सिद्धांत के बारे में, जो कि थॉर्नडाइक ने दिया हुआ है। साथ ही साथ चैनल को subscribe कर लीजिए, ताकि साइकोलॉजी से इम्पोर्टेंट रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक हो वो सब आपको चैनल के थ्रू प्रोवाइड किया जा सके, इसलिए चैनल subscribe कर लीजिए। देखिए, ये सब थॉर्नडाइक के सिद्धांत के अलग अलग नाम दिए हुए हैं। पहला क्वेश्चन आपका यानी एक नंबर आपका इसी से तैयार हो जाएगा। स्क्रीन पर आपको अलग अलग नाम दिए हुए हैं। साइकोलॉजी में बताता हूँ, आप कोई भी नाम याद करिए, कोशिश करिए English में ना याद करने की, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं वो ये हिंदी के नाम है जो अलग अलग दिए होते हैं। जैसे कि इसमें अलग अलग दिया हुआ है, जो कि एग्जाम में सीधे ही एग्जामिनर पूछ लेता है। जैसे पहला है सीखने का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ लर्निंग या अधिगम का सिद्धांत, प्रयास एवं भूल का सिद्धांत, ट्रायल एंड एरर थ्योरी, जो स्क्रीन पर सबसे पहला क्वेश्चन दिखाया था वही पूछा गया था कि प्रयास एवं भूल का सिद्धांत किसने दिया है, तो आप बता सकते हो ई एल थॉर्नडाइक ने दिया है। उत्तेजना अनुक्रिया का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ स्टिमुलस रेस्पॉन्स, आगे बताऊंगा क्या उत्तेजना होती है, क्या अनुक्रिया होती है। अगला एसआर सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, कनेक्शनिज्म थ्योरी। तो ये जो सिद्धांत है ये सीधा एग्जामिनर पूछ लेता है एग्जाम में आपसे कि ये सिद्धांत किसने दिए थे, तो आप बता सकते हो थॉर्नडाइक ने। अब बात कर लेते हैं इस सिद्धांत के बारे में थोड़ा डिटेल में आगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, यह सिद्धांत एडवर्ड थॉर्नडाइक ने दिया था, जो कि अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे। एग्जाम में क्वेश्चन आया था थॉर्नडाइक का संबंध किस देश से है, यानी किस देश के मनोवैज्ञानिक थे, तो अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे। उनके अनुसार अगर हम किसी की उत्तेजना को बढ़ा दे तो वह उसके प्रति अनुक्रिया करेगा। जब वह बार बार उस अनुक्रिया को करेगा तो वह कुछ ना कुछ सीखेगा। बात करते हैं उत्तेजना क्या होती है, अनुक्रिया क्या होती है। उत्तेजना को English में कहेंगे स्टिमुलस और अनुक्रिया को कहेंगे रेस्पॉन्स। तो इसको एक इन्होंने एक एग्जाम्पल के थ्रू या एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू समझाया था कि आखिर ये क्या होती है। मैं भी आपको उसी के थ्रू समझाऊंगा। दूसरा एग्जाम्पल देने से बढ़िया आपको वो एग्जाम्पल दूं जो पेपर में पूछा जाता है। तो देखिए वो इन्होंने क्या प्रयोग किया था। इन्होंने प्रयोग किया था एक बिल्ली के ऊपर। इन्होंने क्या काम किया, एक भूखी बिल्ली को, अभी आपको समझ में नहीं आएगा स्टिमुलस और रिस्पॉन्स, अभी खाली आप इमेज के थ्रू समझने की कोशिश करिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा। आपको सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा एक बिल्ली है और एक मछली है। वहाँ हालांकि इन्होंने मरी हुई मछली रख रखी थी, इन्होंने एक भूखी बिल्ली को पिंजरे के अंदर बंद रखा, जिसमें कि कहीं पर एक बटन था या बात की जाए कोई लीवर था जिसको प्रेस करने से, दबाने से वो उसका पिंजरे का दरवाज़ा खुल जाता था और बाहर एक मरी हुई मछली थी। तो जब भूखी बिल्ली को इन्होंने पिंजरे के अंदर रखा तो जब मछली की गंध बिल्ली को मिली तो उसके अंदर हलचल पैदा हो गई, बेचैनी हो गई उसको खाने के लिए। लेकिन खाए वो किस तरीके से, क्योंकि वो चारों तरफ से पिंजरे में बंद थी। तो जब उसने इधर उधर अपने हाथ पैर चलाने शुरू करे तो इत्तेफाक से उसका पैर उस लीवर पर पड़ गया जो कहीं पर पिंजरे के कोने पर था, और उस लीवर पर पड़ते ही पिंजरे का गेट खुल गया। गेट खुलने के बाद उसने उस मछली को खा लिया। तो आपने यहाँ पर एक बात देखी कि जब उसने इतनी प्रयत्न करे, इतनी ट्रायल करे, इतनी कोशिश करी, उसको करने के बाद आखिर आखिरकार उसे वो चीज़ मिली गई जिसके लिए वो इतनी बेचैन हो रही थी, यानी उसके अंदर इतनी प्रतिक्रियाएँ हो रही थी। तो यह बात आपने समझी क्योंकि उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया था और एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है कि थॉर्नडाइक ने किस जानवर पर अपना प्रयोग किया था, तो आप बता सकते हो बिल्ली पर। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है CTET में काफ़ी बार। तो इससे क्या एक एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हो, आप अपने आप को यहाँ पर बिल्ली मान सकते हो और यहाँ पर मछली को अपनी गवर्नमेंट जॉब मान सकते हो, क्योंकि आप लोग जो तैयारी कर रहे हो या जो लोग वीडियो देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं जॉब के पर्पज़ से ही इसको देख रहे हैं। तो जब आप गवर्नमेंट जॉब मान लीजिए, या किसी को पैसा चाहिए या किसी को जो भी एक्सेट्रा जो भी कुछ चाहिए, तो जब उसको पाने के लिए आप लोग ट्राई करते हो, प्रयत्न करते हो और अपने अंदर चेंज लाते हो या नए नए मेथड्स अपनाते हो कि किस तरीके से उसे पाया जाए, और इत्तेफाक से अगर वो चीज़ मिल जाए तो आपका जो लक्ष्य होता है, यहाँ पर इसे आप अपना टारगेट मानिए, लक्ष्य मानिए, और अगर वो लक्ष्य मिल जाए तो आपको कहीं ना कहीं आपकी मेहनत सफल हो जाती है। बाई चांस कुछ को अगर नहीं मिल पाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें उन्हें कुछ नहीं मिला, क्योंकि वो कुछ ना कुछ उसके ज़रिए सीखते ज़रूर है। तो एक बात आप ध्यान रख लीजिए, या तो कोई इसमें सफल हो जाएगा अपने लक्ष्य को पाने में, कोई अगर सफल नहीं होता तो ज़रूर कुछ ना कुछ उससे सीखेगा। तो यही बात थॉर्नडाइक ने कही थी कि जब हम बार बार किसी चीज़ के लिए प्रयत्न करते हैं, किसी लक्ष्य के लिए प्रयत्न करते हैं, तो ज़रूर कुछ ना कुछ सीखते हैं। और यही बात बच्चों के लिए हुई थी कि बच्चों को जितना हो सके कोशिश करिए, परिवर्तन कराइए ताकि कुछ ना कुछ सीखते रहे। तो ये सिद्धांत के बारे में बताया गया है। I hope आपको सिद्धांत के बारे में समझ में आ गया होगा। चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की जो अलग-अलग एग्जामों में पूछे गए हैं। पहला इसमें दिया हुआ है, सिंपल दे दिया, सीखने के प्रयासों एवं भूल का सिद्धांत, ट्रायल एंड एरर थ्योरी। इसके प्रतिपादक कौन थे? तो इसके प्रतिपादक आप बता सकते हो ई एल थॉर्नडाइक थे। आगे देखते हैं, एडवर्ड थॉर्नडाइक इनका पूरा नाम है। जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है तब वह जल्दी व प्रभावशाली तरीके से सीखता है। यह सिद्धांत प्रतिपादित किया गया है। ये क्या है? थॉर्नडाइक ने। इसका आंसर हो जाएगा ए।
देखिए अब आपको थोड़ा समझ में आ रहे होंगे अच्छे तरीके से क्वेश्चन आंसर, इसलिए मैंने आपको पहले कंसेप्ट बताया, सिद्धांत बताया, उसके जो एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने वो बताया, उसके बाद क्वेश्चन आंसर कराया ताकि आपको एक प्रैक्टिस भी साथ के साथ हो जाए। थॉर्नडाइक के सीखने के सिद्धांत के प्रमुख नियम है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार पूछा जाता है। तो देखिए ये आपको तीनों ही याद करने पड़ेंगे, जो इनके प्रमुख नियम है वो तीनों ही है, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम। इनको इसी में याद करना है आपको ऑर्डर में। पहला है तत्परता का, दूसरा अभ्यास का, तीसरा प्रभाव का नियम। तो ये थॉर्नडाइक के सीखने के तीनों नियम है। अगला है प्रयास व त्रुटि, ट्रायल एंड एरर में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए आपका लक्ष्य। जब तक आपका लक्ष्य नहीं होगा तब तक आप उसके प्रति अनुक्रिया नहीं कर पाओगे, तो आपका लक्ष्य सबसे इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, थॉर्नडाइक का कौन सा नियम सीखने में पुरस्कार और दंड, रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट के महत्व को बताता है? तो बताता है प्रभाव का नियम। नेक्स्ट देखते हैं, थॉर्नडाइक का सिद्धांत इनमें से किस वर्ग के तहत सूचीबद्ध किया जाता है? देखिए थॉर्नडाइक एक व्यवहारवादी थे जो कि अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे और व्यवहारवाद से ही इनका संबंध था। तो इसका जो आंसर होगा वो व्यवहारिकता का सिद्धांत फर्स्ट ही होगा। ये भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि ये किस तरीके के वैज्ञानिक थे, तो आप बता सकते हो व्यवहारिक। नेक्स्ट है, जब अध्यापक एक छात्र को सफलता का एहसास कराता है तो वह उपयोग कर रहा होता है। तो देखिए इसको आप वीडियो को रोककर इसका आंसर खुद बताने की कोशिश करिए, उसके बाद आंसर को जानिए। तो इसका आंसर है सी, प्रभाव के नियम को। अगला देखते हैं, सीखने के नियम किसने दिए? आपको बता चुका हूँ मैं तीनों नियम सीखने के, एल थॉर्नडाइक ने। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देखिए अब आपको बहुत आसान लग रहे होंगे क्वेश्चन आंसर। सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम किससे है? मैंने आपको बताया था उसी ऑर्डर में याद करने हैं। तो तत्परता, अभ्यास और प्रभाव। तो पहला हो जाएगा आपका तत्परता, क्योंकि प्राथमिक मूलभूत नियम पूछा है इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, 19वीं शताब्दी के अंत में किस दार्शनिक ने जानवरों के ऊपर प्रयोग कर उसके परिणाम के आधार पर अधिगम के नियम को सूत्रबद्ध किया? अधिगम का नियम, देखिए एक और नया नाम आया जो कि बता चुका हूँ वैसे मैं आपको। तो ये क्या था, ये थॉर्नडाइक ने, तो आपको हो जाएगा सी। अगला देखते हैं, अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के प्रणेता कौन है? तो ये आपके एल थॉर्नडाइक। ये यूपी में जो अड़सठ पाँच सौ वैकेंसी आई थी उसमें क्वेश्चन पूछा गया था। उसमें क्या किया था, उन्होंने ऑप्शन नहीं दिए थे, तो आपको रिटर्न में नाम लिखना था, तो इसलिए इसमें ऑप्शन नहीं दिए हुए। तो ये थे एल थॉर्नडाइक।
अगला देखते हैं, तत्परता का नियम किसने दिया? आप सभी लोग जानते हो, तीनों नियम थे, ये दिए थे थॉर्नडाइक ने, DSSSB में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला है, जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं, कंसेप्ट को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों, एरर्स को कम करने में मदद करता है। यह विचार डैश के द्वारा दिया गया है, तो एक दिया गया है ई एल थॉर्नडाइक के, CTET में पूछा गया क्वेश्चन था। आगे है क्वेश्चन आंसर आपके कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन ई एल थॉर्नडाइक से जुड़ी हुई ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो एग्जाम में इनसे रिलेटेड ज़रूर पूछ ली जाती है। तो ये मैंने तीनों ही लिख दिए इसके अंदर, आप इसको आराम से याद कर लीजिए। पहला है आपका the measurement of intelligence, measuring intelligence, fundamental of learning. ये तीनों बुक्स है, कोई भी बुक्स एग्जाम में एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है। तो देखिए आज की वीडियो में सारी चीज़ें मैंने इंक्लूड की है, सिद्धांत के बारे में बताया, उसके बाद क्वेश्चन आंसर बताया और जो बुक्स है वो बताई है। तो सारे कॉन्सेप्ट को कवर करने की कोशिश की है। आगे ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो आपको चैनल के थ्रू और प्रोवाइड की जाएगी, इसलिए चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को subscribe कर लीजिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.